लोग सोचते हैं चलो खाना खाया जाए, सोचते हैं चलो पढ़ा जाए, चलो करियर किया जाए। मेरे ज़िंदगी का मोमेंट ऐसा है कि मुझे लगा कि चलो ठीक है मरा जाए। इधर से आंसू निकल रहे थे, ये धड़कन बहुत तेज़ थी, यहाँ से आंसू ऐसे गिर रहे थे, ऐसे लेटा था। सोचा कि अब तो गया भाई, अब तो दुनिया से चलो निकल लेते हैं। मैं हमेशा ट्रेनिंग करता रहा कि मैं इतना अच्छा अचीवमेंट कर रहा हूँ, मैं इतना सारा चीज़ अच्छा कर रहा हूँ, मैं इतना टॉप टेन में चुना गया, मेरी ऑल इंडिया रैंकिंग आई। मेरे लिए तो नहीं था, लेकिन होता नहीं कि मेरे साथ ही क्यों होता है। फिर मुझे लगा कि भाई ये कौन सा ऐसा ऐप है जिसने हमने एक सपना देखा माउन्ट एवेरेस्ट चढ़ने का, और उस सपने को पूरा करने के लिए हमने वह हर एक प्रयास किया जो होना चाहिए, और उस सपने को पूरा करने के लिए मैंने वह सब चीज़ें किया जो करना चाहिए। लेकिन जिस बैकग्राउंड से हम लोग आते हैं, जो समाज का संरचना है, upper class, middle class, lower class, और जिस फैमिली से मैं आता हूँ वो लोअर क्लास है। और इस क्लास में सपने देखने का मतलब होता है कि पैसों की आर्थिक तंगी, और यहाँ पर पैसे की वजह से सपने मर जाते हैं, और सपने मरने के साथ ही कुछ इंसान मर जाते हैं। लेकिन मैं नहीं मरा, इस चीज़ को बताने के लिए मैं यहाँ पे आया हुआ हूँ। नमस्कार, मेरा नाम Gautam Rajbhar है, मैं अंबेडकर नगर उत्तर प्रदेश का निवासी हूँ। मैंने बचपन से ही अभावों की ज़िंदगी जी। मैंने हमेशा घर को देखा, मम्मी को देखा, पापा को देखा, लेकिन मेरी मम्मी ही मेरे पापा थी, मेरी माँ थी। असल में होता क्या था कि पापा अपनी ज़िम्मेदारियों से मुकर गए, तो मम्मी क्या करती थी कि मम्मी मज़दूरी करती थी। मज़दूरी दो तरह से करती थी वो, एक तो उनकी ड्यूटी दिन में होती थी और दिन में अपने गांव में करती थी, रात में अदर गांव में करती थी। हम लोग फैमिली में चार बच्चे थे हमारी मम्मी के, और उन चारों बच्चों का भरण पोषण करने के लिए मम्मी को डबल मेहनत करनी पड़ती थी। पापा के ना होने की वजह से बहुत सारी दिक्कतें आई। जिस एज में औरत के साथ उसका हस्बैंड होना चाहिए, वह चीज़ें मेरी मम्मी को नहीं मिल पाई। लेकिन फिर भी मेरी मम्मी सारी चीज़ें समाज के साथ हम बच्चों को एक संस्कार दिया और एक पढ़ाई कराई, और पढ़ाई करते करते पढ़ाई में बहुत अच्छा था, और इसलिए मेरे घर के सारे मेंबर मिल के मुझे पढ़ाया। और मेरे भाई, मेरी बहन, मेरे बड़े भैया सबने पढ़ाई छोड़ी। किस लिए? मेरे लिए, मुझे पढ़ाने के लिए, इसलिए ताकि मैं कुछ अच्छा कर सकूं। जो हमारा ये लोअर क्लास है, इस लोअर क्लास को मैं बदल के अपर क्लास कर सकूं, इसलिए वो सब लोगों ने मिल के मुझे पढ़ाया। और उस पढ़ाई को मैं भी मुकम्मल करने के लिए वह हर एक प्रयास किया, क्योंकि मैं देखता था मेरे घर वाले कितनी मेहनत कर रहे हैं, वो भी किसके लिए? मेरे लिए, ताकि ये सारी चीज़ें हमारी आने वाले जनरेशन को ना देखनी पड़े। और उसके लिए मैंने पढ़ाई की। और जब मैं अपने ज़िले पर पढ़ाई कर रहा था तो 2013 की बात है, मैं ज्योग्राफी का छात्र था, और ज्योग्राफी में तो नेचुरल चीज़ें ज़्यादा से ज़्यादा मिलती हैं, तो हमेशा से ध्यान था कि ये माउन्ट एवेरेस्ट को देखना है, हिमालय को देखना है, आखिर होता क्या है। तो 2013 में न्यूज़ आई कि हमारे ज़िले की अरुणिमा सिन्हा जी माउन्ट एवरेस्ट को फतह कर गई, वो भी एक पैर के साथ। तो वो काफ़ी इंटरेस्टिंग था। वहाँ से लगने लगा मुझे कि मेरा सपना मिल गया, जिसके लिए मैं बचपन से कहा करता था कि मुझे कुछ बड़ा करना है। वह बड़ा क्या करना है मुझे नहीं पता था, लेकिन 2013 में वो बड़ा मिल गया मुझे। अब मिलने के साथ ऐसा लगा कि सपना आ गया है, अब इस सपना को अचीव करना है। क्योंकि मैं बचपन से ही संघर्ष था, तो लगता था कि ठीक है, अब कुछ चीज़ें हमें खुद से करनी होंगी, उसके लिए कोई आएगा नहीं बताने के लिए। तो फिर 2013 के बाद मैंने सर्च शुरू कर दिया, तो फिर मुझे मिला एन आई एम और जिम, एच एम आई। सबसे पहले मैंने फॉर्म अप्लाई किया जिम में, Jawahar institute of mountaineering Nuwan Pahalgam में। वहाँ पे मैंने ट्रेनिंग शुरू की और ट्रेनिंग शुरू करने के लिए मुझे जाना था जम्मू कश्मीर के लिए। तो मैं गांव से था, मुझे नहीं पता था कि वहाँ पे पहाड़ों के लिए क्या कपड़े होने चाहिए या क्या ड्रेस होनी चाहिए, ये चीज़ें नहीं मालूम थी। लेकिन बस यही था कि पहुँचना है, चाहे जैसे पहुँचना है। क्या करना था, वो ड्रीम था, तो उसके लिए लगता था कि अब निकलना है तो निकलना है, क्या चीज़ें होनी चाहिए नहीं मालूम। बस पैर को आगे बढ़ना था, मंजिल को देखना था, ऐसे निकल गया। फिर जब मैं उधमपुर पहुंचा तो वहाँ रात में पहुंचा समथिंग ग्यारह बजे, और वहाँ बारिश इतनी तेज़ हो रही थी कि पहाड़ वहाँ से टूट के गिर गए थे। जिस रास्ते से हमें होके जाना था कश्मीर, वह रास्ता पूरी तरह से ब्लॉक हो गया था। जब मैं वहाँ खड़ा हुआ तो वहाँ बारिश हो रही थी और पहाड़ पूरी तरह से टूट के गिर रहे थे। माहौल इतना ख़राब था कि पूरी तरह से अंधकार छाया हुआ था। पहाड़ों की बारिश आप जानते हैं, टोग्रा टोपोग्राफी बोला जाता है उनको, रेनफॉल बोला जाता है। वह इतनी ब्लैक थी कि वहाँ से रास्ते को देखना बड़ा मुश्किल था। फिर ये हुआ कि अब यहाँ से लौटना है घर, या तो मैं घर लौटता या तो मैं आगे जाऊँ। दोनों चीज़ें मुझसे मुझे तय करना था, मैं आखिर करूँ क्या, मेरे पैर पीछे जाने चाहिए या आगे जाने चाहिए। लेकिन मैं फिर वही सोचा कि मुझे घर की याद आ गई कि सब लोगों ने क्या सोचा होगा, किस लिए मुझे यहाँ भेजा होगा। तो लगा कि नहीं, अब ट्रेनिंग जो वहाँ से शुरू होनी चाहिए वो ट्रेनिंग अब यहाँ से होनी चाहिए। जो ट्रेनिंग वहाँ से शुरू होनी चाहिए वो ट्रेनिंग यहाँ से शुरू होगी। क्यों होगी? क्योंकि ये पैर अब पीछे नहीं जाने वाले हैं, इन पैर को अब आगे जाना होगा। फिर मैंने वहाँ से ट्रेनिंग स्टार्ट कर दी खुद अपना पर्सनल। हमारे पास कोई टीचर नहीं था। वह कौन टीचर था जो यहाँ से मुझे प्रेरित कर रहा था कि मुझे अब यहाँ से चढ़ाई करनी चाहिए। फिर मैंने अपना बैग टांगा, मेरे पास छाता नहीं था, मैं पूरी तरह से भीग रहा था, मेरे कपड़े भी भीग रहे थे और जूते में पानी भर गए थे और स्लिप भी हो रही थी। फिर भी मैंने वो ट्रेनिंग कंप्लीट की। किसके लिए? खुद के लिए, अब आगे वाले सपने के लिए। वह पहाड़ चढ़ के मैं उस साइड गया और ग्यारह बजे से मैंने चढ़ाई शुरू कर दी। मुझे दो घंटे लगे पार करने में उस चीज़ को पार करते हुए। फिर मैं जब उस साइड पहुंचा, फिर वहाँ मैंने टैक्सी ली और फिर मैं जा लास्ट में एक बजे जब मुझे टैक्सी मिली, फिर मैं वहाँ समथिंग तीन बजे करीब में पहुँचा रात में जिम में, Jawahar institute of mountaineering Nuwan Pahalgam में। वहाँ पे हमारी ट्रेनिंग स्टार्ट हो गई और हम लोग चौरासी बच्चे थे पूरे ऑल इंडिया से। फिर जब वहाँ ट्रेनिंग हो गई तो ट्रेनिंग में हुआ क्या कि ट्रेनिंग जो माउंटेनियरिंग की ट्रेनिंग होती है वह आर्मी और मिलिट्री जैसी ट्रेनिंग होती है। और एक महीने इतनी बेहतर ट्रेनिंग की जो वहाँ का वो होता है, जब रात में हमारी ड्यूटी लगती है, ड्यूटी लगने के बाद वहाँ छोटा सा जनरेटर होता है, इतना बड़ा होता है समथिंग। उस जनरेटर को ले जाने के लिए जब कोई तैयार नहीं होता था, ना सीआरपीएफ का ना पंजाब बैच, तो उस जनरेटर को मैं अपने कंधे पे ऐसे लाता था, ऐसे अपने कंधे पे ऐसे लाद के लेके चलता था। तो फिर लोगों को लगता था, मुझसे पूछते थे कि आप नेपोलियन हो। आप लोग भी देखिए ना, मेरे चेहरे से मुझसे कई लोगों ने पूछा कि आप नेपोलियन हो क्या, आप नेपाल के हो क्या? मैंने कहा नहीं भाई, मैं उत्तर प्रदेश का। तो लोगों को हैरानी होती थी, अरे यार ये इतना अच्छा कैसे करता है, पहाड़ों का आदमी होना चाहिए था इसको। लेकिन नहीं, मैं उत्तर प्रदेश का था, मैदानी इलाके का था, लेकिन ईश्वर परमपिता परमेश्वर की महिमा थी कि मेरी बॉडी वैसी थी। मैंने इतनी अच्छी ट्रेनिंग की कि वहाँ से मैं क्वालिफाई किया, और क्वालिफाई ही नहीं किया बल्कि बहुत अच्छा क्वालिफाई किया। और जो टॉप टेन गुड climber चुने जाते हैं उसमें मेरी छठवीं रैंक थी, और मुझसे कंसोलेशन प्राइज़ देकर मुझे सम्मानित किया गया। और किसने किया? मुझे ब्रिगेडियर ने सम्मानित किया, जो मेरे लिए एक बहुत बड़ा अचीवमेंट था, मेरे लिए बहुत बड़ा अचीवमेंट था। मैं एक गांव का लड़का था जो सारी चीज़ें मुझसे अननोन थी, जिसे मैं नहीं जानता था, और मेरे लिए अचीवमेंट बहुत ही ग्रेट अचीवमेंट था। सारी चीज़ें जहाँ से पैसे की इतनी तंगी अगर कहा जाता है, अगर आप प्राइवेट सेक्टर से आप ट्रेनिंग लेते हैं तो एक ट्रेनिंग को कंप्लीट करने के लिए दो ढाई लाख आपको ख़त्म करने होते हैं, लेकिन मेरे पास तो समथिंग पाँच हज़ार भी ना ख़त्म कर पाता, और मेरे लिए अचीवमेंट बहुत बड़ा अचीवमेंट था। वह ट्रेनिंग कंप्लीट करने के बाद मुझे एडवांस माउंटेनिंग कोर्स करना था, जिसके लिए मैं दार्जिलिंग गया। वहाँ पे मैंने ट्रेनिंग कंप्लीट की। ट्रेनिंग कंप्लीट करने के बाद वहाँ जो मेरी ट्रेनिंग हुई, वहाँ भी मैं टॉप टेन गुड climber में चुना गया। वो भी मेरी पाँचवीं रैंक थी, जो सबसे बड़ा अचीवमेंट था मेरे लिए। और वह अचीवमेंट इतना अच्छा लगा मुझे कि अब तो लगता था कि जो मैंने एक सपना देखा था, गांव से सपना देखा था, गांव की मिट्टी से सपना देखा था, वह मिट्टी अब जाने वाली थी दुनिया की सबसे ऊंची चोटी माउन्ट एवेरेस्ट पे। उस मिट्टी को लेके मुझे जाना था। अब वह ट्रेनिंग कंप्लीट करने के बाद फिर मैं वेस्ट बंगाल से डायरेक्ट मैं उत्तराखंड आ गया, निम में, जो एशिया का सबसे बड़ा म्यूज़ियम और सबसे बड़ा ग्राफ है। वहाँ से मैंने एम की ट्रेनिंग ली। इस दौरान मैंने तमाम चोटियों की चढ़ाई की। उन चोटियों के नाम इस प्रकार है। मैंने तुनलियाल लेक की चढ़ाई की तेरह हज़ार फीट जम्मू कश्मीर में, डोकरानी बामक ग्लेशियर की चढ़ाई की अड़तीस सौ मीटर, और मैंने काबरू डोम की चढ़ाई की सिक्किम हिमालय की, जो छः हज़ार छः सौ अड़सठ मीटर है और माउन्ट एवेरेस्ट का प्री एक्सपीडिशन है जिसको मैंने क्वालिफाई किया हुआ है। और मैंने उत्तराखंड में D K one, D K two की चढ़ाई की जो छः हज़ार पाँच हज़ार सात सौ सत्तर मीटर, पाँच हज़ार छः सौ दस मीटर है। और मैंने राथोंग ग्लेशियर की चढ़ाई की जो छः हज़ार सात सौ पचासी मीटर है। और इन चोटियों की चढ़ाई करने के साथ ही मैं जो भी पर्वतीय इलाके के स्टेट हैं वहाँ पे काफ़ी दिनों तक मैं टूरिस्ट गाइड का काम किया। और जब मैं घर वापस आया तो मेरे स्वागत में ढेर सारे प्रोग्राम किए गए, जो लोकल एरिया के विधायक है, नेता है, मंत्री है, उन लोगों ने सभी सम्मानित किया। और सभी लोगों को लगने लगा कि अब मैं माउन्ट एवेरेस्ट को क्लाइंब कर जाएगा, मेरा एक इतिहास होगा, मेरा एक ज़िले का नाम होगा, प्रदेश का नाम होगा और मैं दुनिया में भारत का झंडा उस माउन्ट एवेरेस्ट पर लहराएगा। यह सारी चीज़ें मैं कंप्लीट करके जब बात होने लगी कि अब स्पॉन्सर चाहिए माउन्ट एवेरेस्ट को, आपको मैं बताना चाहूँगा कि माउन्ट एवेरेस्ट को चढ़ने के लिए समथिंग पैंतीस लाख रुपए की ज़रूरत है, थर्टी फाइव लाख रुपए चाहिए। और ये इतनी बड़ी रकम है कि जो मुझे नहीं पता था कि ये ये मेरे रास्ते में ये रुकावट आएगी। मैं हमेशा ट्रेनिंग करता रहा कि मैं इतना अच्छा अचीवमेंट कर रहा हूँ, मैं इतना सारा चीज़ अच्छा कर रहा हूँ, मैं इतना टॉप टेन में चुना गया, मेरी ऑल इंडिया रैंकिंग आई, उत्तर प्रदेश का मैं इकलौता था। मुझे लगा कि जब यह सारी ट्रेनिंग कंप्लीट करके मैं गांव जाएगा तो गांव के सारे लोग मुझे हाथ पे हाथ पे ले लेंगे, मेरे लोकल एरिया के जो नेता विधायक होंगे सब मुझे हाथ पे हाथ ले लेंगे। हाथ पे हाथ लेने का मतलब ये होता है कि जो चीज़ें मुझे दिक्कत आ रही हैं उन चीज़ों को दिक्कत करके दूर करके वो लोग मुझे माउन्ट एवेरेस्ट भेजेंगे। लेकिन यह सारी चीज़ें दूर होती तब चली गई जब लोगों को पता लगा कि माउन्ट एवेरेस्ट चढ़ने के लिए पैंतीस लाख रुपए की ज़रूरत होती है, जो बहुत बड़ी रकम थी। वह इतनी बड़ी रकम थी कि हमारे यहाँ के जो मंत्री होते हैं वो लोग भी पीछे हटना शुरू कर दिए। पहले उन्होंने आश्वासन दिया कि नहीं हम आपकी हेल्प करेंगे, जब उन्हें पता चला कि पैंतीस लाख के रुपए की ज़रूरत है तो वह पीछे हटने लगे। और मेरा जोश और जुनून देखकर गांव के लोगों ने चंदा लगाना शुरू कर दिया। लोगों ने धान इकट्ठा किया, गेहूं इकट्ठा किया, जिसके पास दस बीस गांव के चंदे आप जानते हो ना, शहर जैसा नहीं है कि आपको हज़ार रुपये चंदा मिलेगा या दो सौ चंदा मिलेगा। हमारे यहाँ गांव में क्या मिलता है, आपको पाँच रुपये चंदा मिलेंगे, दस रुपये। जिसके पास दस नहीं होगा वो क्या देगा, एक मौनी चावल देगा आपको, यही होता चंदा। लेकिन अब चंदे की रकम को और माउन्ट एवेरेस्ट की रकम में बहुत डिफरेंट था, इतना गैप था, इतनी लंबी खाई थी कि बस चंदे और उस धान गेहूं को मैं अगर उसमें डालता तब भी उसका एक तिहाई, मतलब उसका कुछ भी नहीं था, कुछ नहीं था वो। लेकिन गांव लोगों ने मुझे इतना प्रेरित कर दिया कि मुझे लगने लगा कि अब गांव के लिए मुझे करना चाहिए, अब मैं पैसे इकट्ठा करेगा चाहे जैसे इकट्ठा करेगा, मुझे माउन्ट एवेरेस्ट जाना है तो जाना है। जब लोगों ने मना कर दिया, विधायक वहाँ के जो थे, जो जिन्होंने सम्मानित किया, रोज़ कार्यक्रम लगते थे, गौतम भाई को सम्मानित किया जाएगा, यहाँ इस गांव में लगा है, उस गांव में लगा है। सिर्फ किस बात का सम्मान, एक साल दिया जाता था और लंबा चौड़ा फूल दिया जाता, बुके।
सारी चीज़ें अच्छी चलती थी, कार्यक्रम अच्छा चलता था, मंच पे बहुत अच्छा चलता था। मंच से जब उतर के आते थे, जब पर्सनली बात होता था कि गौतम भाई आपका हम हेल्प करना चाहते हैं, बताइए हम कैसे हेल्प करें, तो जब मैं उनसे कहता था सर कि मुझे माउन्ट एवेरेस्ट जाने के लिए 35 लाख रुपए चाहिए थे, तो उन लोगों की जो पहले शुरुआती होता, जब पूछने का जो दायरा होता है, गौतम भाई आपको हेल्प करना चाहते हैं, फिर वह मोमेंट तुरंत गिर जाता है, ठीक है बाद में बताएंगे बेटा, हमें फ़ोन करिएगा, इस तरह का मोमेंट आ जाता था। और ये मोमेंट चलते चलते 2 महीने हो गए। मुझे 2018 में जून में माउन्ट एवेरेस्ट को फतह करना था, मेरी परमिट हो गए थे, इंडियन माउंटेनियरिंग फाउंडेशन से मेरा परमिट निकल चुका था, मुझे नेपाल गवर्नमेंट से परमिशन लेना बाकी रह गया था, मुझे जून 2018 में जाना था। किंतु ये सारी चीज़ें जो मेंशन मैंने किया, ये सारी चीज़ें जब दूर होने लगी और 35 लाख रुपया इकट्ठा नहीं हुआ, तो फिर हुआ क्या कि अब लगने लगा सपना चूर हो गया, टूट गया है, अब क्या करेगा मैं। एक चीज़ मैं और बताना चाहूँगा जो आज तक कोई नहीं जानता, मेरे घर वाले भी नहीं जानते, हो सकता है आपके माध्यम से, आपकी वीडियो के माध्यम से उन लोगों के पास ये खबर जाए और मुझे घर पे डांटे भी, लेकिन ठीक है मैं वो बातें बताऊंगा। क्यों बताऊंगा? क्योंकि जब गांव से चंदे हो गए, नेता विधायक कार्यक्रम करना बंद कर दिए, लोगों का फ़ोन आना बंद हो गया, लोगों ने पैसे देने से मना कर दिए, तो फिर मुझे लगा कि मेरा सपना चूर हो गया। जिस सपने को लेकर मैं गांव से चला था, जिसके लिए मैंने इतनी मेहनत की, वह सारी चीज़ें दूर हो रही हैं। तो फिर लगने लगा कि अब सपना टूट गया। और सपना टूटने के बाद आपको पता होगा ना कि एक जब अचीवमेंट ढेर सारी आपने वहाँ की ज़िंदगी जी हो और फिर जो लोग कहे जाए कि आप यहाँ आकर जिए, तो बहुत तकलीफ़ होती है। इन दोनों के बीच में मैंने यहाँ पे ट्रेनिंग ली, यहाँ पे ज़िंदगी जिया और यहाँ पे ही सोचा जीवन को, लेकिन मेरी ट्रैक अब यहाँ आ गई थी। कैसे? पैसे की वजह से। मेरा घर बिकता, मेरी एक भैंस है वो भी बिकती, मेरी साइकिल बिकती और मेरा जो खेत बाड़ी था ज़्यादा तो नहीं था, वो अगर सारा चीज़ बिक जाता, मेरी मम्मी के गहने वगैरह सब बिक जाते, तब भी मुझे नहीं लगता कि 10 लाख भी हो पाते, नहीं हो पाते। क्यों? क्योंकि हमारे पास तो उतना अच्छा घर भी नहीं था। झोपड़ी को कौन खरीदेगा? कोई खरीदेगा? और भी गांव में नहीं खरीदेगा। शहर में अगर झोपड़ी हो तब भी खरीद लेंगे, लेकिन गांव में ऐसा नहीं होता है। ये सारी चीज़ें तो फिर वह सारी चीज़ें मतलब मुझे बहुत दर्द करने लगी, अंदर अंदर बहुत तकलीफ़ हो रही थी। इतनी तकलीफ़ होने लगी कि लगता था कि अब मतलब कुछ भी सारा अंधकार छाने शुरू हो गया। मैंने बहुत अच्छी पढ़ाई की, मैं अपने कॉलेज का टॉपर था, देवेंद्रावती पीजी कॉलेज का टॉपर था, दोनों ईयर का टॉपर था। मुझे देवेंद्रावती भूषण सम्मान से भी सम्मानित किया गया। ऐसा नहीं था कि मैंने पढ़ाई नहीं की, सिर्फ माउंटेन ही चढ़ा, मैंने पढ़ाई भी बहुत अच्छी की, ज्योग्राफी का छात्र रहा, मैं टॉपर भी था। तो फिर लगा कि अब ज़िंदगी ख़त्म हो गई, तो फिर डिसाइड किया कि अब मर जाना है। डिसाइड कर लिया कि अब मर जाना है, मतलब सब कुछ ख़त्म हो गया, बंद हो गए, जोश जुनून सब भाग गए, अकेला हो गया। लगा कि अब जो है कि क्या होगा।
बैग उठाया घर से, बैग टांग लिया टांग लिया, ट्रेन पकड़ी, लखनऊ आया सुसाइड करने के लिए। सपना चूर, सपना मर गया, मैं भी मर जाएगा, अब नहीं जिएगा। अपनी माँ को वह सारी तकलीफ़ों को दूर नहीं कर पाएगा, लेकिन अब जी के क्या करेगा भाई। सबसे बड़ा अचीवमेंट क्या होता है, हम मम्मी पापा को खुश कर सकें। उन्होंने जो संघर्ष किया वो संघर्ष उनको भूल जाए, हम इतनी खुशी उनको दे दें, लेकिन वह सारी चीज़ें अब मेरे दायरे से बाहर थीं। मैं बैग टांगा और बैग टांग के लखनऊ आया, वहाँ सुसाइड करने की कोशिश की, लेकिन नहीं, हिम्मत नहीं हो पाई। वहाँ से ट्रेन पकड़ी, कानपुर आया। वहाँ से ट्रेन पकड़ी, कानपुर आया। अब वहाँ सोचा यहाँ सुसाइड कर लेगा, अब यहाँ मर जाएगा, लेकिन अंदर से यार हिम्मत नहीं आ पा रही थी। मम्मी की याद आती थी, मम्मी का वह चेहरा, मम्मी का वह मजदूरी का काम, यार बहुत तकलीफ़ लगता था कि मरूंगा फिर तकलीफ़ होगी मम्मी को, फिर क्या करेगा यार, मेरे जाने के जीते जी भी मैं उन्हें सुख नहीं दे पाया, मरने के बाद तकलीफ दूंगा, मतलब नहीं कर पाया। फिर कटरा पहुंच गया, जम्मू कश्मीर। वहाँ दो दिन मैं उस स्टेशन पर बैठा था और मैं एक राइटर हूँ और मैं हम 2013 से लिखना शुरू किया। मैंने जम्मू कश्मीर कटरा रेलवे स्टेशन पे दो दिन बैठ के पूरी डायरी लिखी कि मेरे मरने के बाद क्या होना चाहिए। तो लिख के मैंने एक आदमी को दे दिया, भैया पकड़ो, ये बैग है, ये डायरी है, मेरे मरने के बाद ये सबमिट कर दीजिएगा रेलवे स्टेशन पे और मेरे घर पे, ताकि लोगों को पता चल सके मैंने क्या अचीवमेंट किया और लोगों ने मेरे साथ क्या किया। फिर हुआ क्या, मैं उसको देख के उसको नहीं बताया कि मैं मरने जा रहा हूँ, मैंने उसको बोला आप रखे रहिए, मेरे एक दो घंटे के बाद आप दे दीजिएगा, सबमिट कर दीजिए रेलवे स्टेशन पे। मैं मेन रेलवे स्टेशन से दूर जाके पटरी पर ऐसे सो गया, मस्त हो गए। इधर से आंसू निकल रहे थे, ये धड़कन बहुत तेज़ थी, यहाँ से आंसू ऐसे गिर रहे थे, ऐसे लेटा था। सोचा कि अब तो गया भाई, अब तो दुनिया से चलो निकल लेते हैं। हुआ क्या कि इत्तेफाक देखिए, इत्तेफाक होता नहीं कि मरने नहीं देंगे, वो शायद मेरी माँ की दुआ थी, मेरे माँ का प्यार था, मेरी माँ का संघर्ष था कि मैं रेलवे स्टेशन पे सोया था ऐसे मरने के लिए। ट्रेन आनी चाहिए थी आगे तक, लेकिन वह ट्रेन नहीं आई, वह 20 मिनट 20 मीटर पहले ही रुक गई, वो 20 मिनट पहले ही रुक गई। अरे यार, वह मोमेंट की मतलब अब तो मैं मरने जा रहा हूँ, ट्रेन ही रुक गई। जब ट्रेन रुक गई तो उसकी लाइट यहाँ पड़ी, मेरे ऊपर उसकी लाइट पड़ी, तो लोगों को लगा अरे यार वो लड़का मरने जा रहा है, तो सब लोग दौड़ के आए, मुझे उठाया। उठाने के बाद लाके मतलब जो भी एक पुलिस वालों का लैंग्वेज आप समझते हैं ना, और जब मैं गलत काम भी करने जा रहा तो लोग ऐसा भी डांटते हैं, तो उन लोगों ने बहुत उल्टा सीधा बोला, समझाया समझाया, फिर भी मैं दो दिन वहीं रहा। और फिर यह सारा मोमेंट ख़त्म होने के बाद मैं घर वापस लौटा तो मेरे सपना में से दूर चला गया था और सारी चीज़ें ख़त्म हो गई थी। तो सारी चीज़ें जब ख़त्म हो गई तो मुझे लगने लगा कि अब मैं क्या करेगा।
और जहाँ जहाँ से मैंने ट्रेनिंग ली थी वहाँ के बच्चे जो थे मेरे साथ जो ट्रेनिंग लिए थे, दिल्ली यूनिवर्सिटी के मैथ के प्रोफेसर लिए थे ट्रेनिंग। मेरे साथ जो ट्रेनिंग लिए थे इंदिरा गांधी हवाई अड्डे के सीनियर पायलट संदीप मनसुखानी। सब लोग जानते थे कि सबसे पहले अगर माउन्ट एवेरेस्ट कोई चढ़ेगा तो Gautam Rajbhar ही चढ़ेगा। तो ये सब सारी चीज़ें मन में आती थी कि लगता था कि अब सब खत्म हो गया, लेकिन फिर हिम्मत आई कि नहीं, अभी अगर ज़िंदा बचा हूँ तो इसको अचीवमेंट तो मैं करेगा ही करेगा। अगर मुझे ज़िंदा बचाया है किसी ने, मेरी माँ के आशीर्वाद ने या कुदरत नेचर ने, तो मैं इस चीज़ को अचीवमेंट फिर करेगा। वहाँ मैं रुका नहीं घर पे, मुश्किल से दस दिन रुका होगा। दस दिन के बाद मैंने फॉरेन ट्रिप करना शुरू कर दिया। मैंने दुबई का वीज़ा लगाया और दुबई पहुँच गया। मैंने सोचा अब खुद पैसा लगाएगा, खुद जाएगा। तो फिर मैं दुबई चला गया। दुबई में पैसे मैंने खूब कमाए, पैसे कमा के घर वापस आया, पैसे कुछ कलेक्ट किए और देखा कि अब पैसे हो जाएंगे। फिर भी पैसे कुछ शादी में खर्च हो गए, कुछ पर्सनली खर्च हो गए, और फिर अभी लगा कि पैसे अभी कम है, फिर पैसे इकट्ठा करना होगा। पैसे को इकट्ठा करने के लिए मैं 2020 30 जनवरी को सऊदी पहुंचा। अभी 2020 30 जनवरी को मैं सऊदी फ़्लाइट मेरी उतरी और सऊदी में मैं पहुंचा। वहाँ मैं क्या था, सिविल फोरमैन था, स्टाफ वर्कर था। जिस कंपनी में मैं गया था उसका नाम था अल नासिर, सऊदी की बहुत बड़ी कंपनी है अल नासिर। उस कंपनी में मैं गया था तो उस कंपनी में हुआ क्या कि उस कंपनी ने मुझे किसी और कंपनी को हैंड ओवर कर दिया। उस कंपनी ने मुझे किसी और कंपनी को हैंड ओवर कर दिया, अपने यहाँ काम पे नहीं रखा। और उस कंपनी ने मुझे रेगिस्तान में जहाँ केमिकल कंपनी बन रही थी, जहाँ बड़े बड़े पिलर आते थे, वहाँ पे वर्कर कम थे, स्टाफ ज़्यादा थे। तो जो नए नए लड़के आते थे, जैसे हम जैसे लड़के जो स्टाफ में आते थे, उन लोगों को लोग क्या करते थे कि उनको हेल्पर बनाते थे, लेबर। और उनसे जो केमिकल की जो पिलर होती है, बड़ी बड़ी स्टील के पिलर, उसको सर पे उठ, आ, वो लोग उतरवाते थे हम लोगों के सर से। तो मैंने उनसे बोला, भाई मैं यहाँ स्टॉप पर कराया, लेबर नहीं आया, मेरा आप एग्रीमेंट एग्रीमेंट लेटर पढ़ सकते हो, मैं ऐसे आया नहीं है, और मेरे पास जो डिग्री है वो आप डिग्री भी चेक कर सकते हैं, सब ओरिजिनल है, ऐसा नहीं कि मैंने फर्जी लगाई है। हुआ क्या कि जब उन लोगों ने नहीं माना तो मैंने रीजनल एरिया में एप्लीकेशन दे दिया। जब एप्लीकेशन दे दिया तो वहाँ से पुलिस आई चेक करने के लिए, और पुलिस जब चेक की तो उन लोगों को लगा कि इस लड़के ने हमारी कंपनी की इंसल्ट करा दी। तो उन लोगों ने उस कंपनी से उठाकर अपनी कंपनी में ले आया, अल नासिर में। अल नासिर में लाने के बाद हुआ क्या, उन लोगों ने बोला कि बहुत बड़े हीरो बनते हो, ये इंडिया नहीं है बेटा, ये सऊदी है, जो हम चाहेंगे वो होगा, जो आप चाहोगे वो नहीं होगा। वो दिन था बारह फरवरी, वो दिन था बारह फरवरी को उन लोगों ने मुझे दरवाजे में बंद कर दिया, दरवाज़ा लॉक कर दिया। बोले कि एक दो दिन में लड़का है, जवान है, आ, हो सकता है सुधर जाए, फिर काम पे चला जाए, हेल्पर होगा। उन लोगों ने मुझे बारह तारीख को रूम में बंद कर दिया। बारह को बंद किया, तेरह को बंद किया, चौदह को बंद किया, पंद्रह को बंद किया, सोलह को बंद किया। कितने दिन?
पाँच दिन कंटिन्यू उन लोगों ने मुझे बंद करके रखा। कहाँ पर? अल नासिर में, सऊदी में। इन पाँच दिनों में मुझे ना तो खाना दिया गया था, ना पानी दिया गया, ना कुछ खाने को दिया गया। हुआ क्या कि मेरे बाल झड़ने लगे, कुछ बाल अभी भी वाइट होंगे उसी की देन है। मैं फिजिकली और मेंटली वीक होने लगा, क्योंकि अंदर कुछ जाएगा नहीं तो बाहर कुछ आएगा नहीं। पूरी तरह से ये सब जो हाड़ अभी दिख रही है, ये पूरी तरह से हड्डी में बदलना शुरू हो गई, सारे हड्डियाँ दिखने शुरू हो गए थे। पाँच दिन में आप समझते हैं क्या होता है? पाँच दिन, एक दिन, दो दिन आदमी नहीं खाता है तो लगता है कि आदमी मरने वाला है। मुझे पाँच दिन नहीं दिया गया, कुछ दिन कुछ नहीं दिया गया। अब लगने लगा कि एक सपना जो मैं माउन्ट एवेरेस्ट का देखा था, जो लोकल एरिया से निकल के आया था, जो लोअर क्लास से निकल के अपर क्लास का जो सपना था, वो सपना फिर मरना शुरू हो गया धीरे धीरे। मुझे लगा कि अब मैं इधर मर जाएगा, मुझे बचेगा नहीं। मतलब फिजिकली और मेंटली इतना वीक हो गया कि सोचने, समझने, तर्क वितर्क करने की क्षमता भी दूर होने लगी। तो फिर ये होने लगा कि अब मैं इधर मर जाएगा लगता है, अब मैं बचेगा नहीं, मेरे घर वाले भी मेरी लाश नहीं देख पाएंगे। तो फिर हुआ क्या कि पंद्रह तारीख को रात में मैंने एक वीडियो बनाया। कितने मिनट का? मिनट में नहीं, पैंतालीस सेकंड का एक वीडियो बनाया। मेरा नाम gautam rajbhar है और मैं सऊदी में आया है, मैं फंस गया, कंपनी का नाम ये है, मेरा एड्रेस ये है, मेरा डॉक्यूमेंट ये है, मेरा एग्रीमेंट लेटर ये है। सारी चीज़ें मैंने उसमें मेंशन की पैंतालीस सेकंड के वीडियो में, और उसको मैंने अपने ट्विटर अकाउंट पे डाल दिया। और फिर उस फ़ोन को गर्दन के नीचे रखा और मैंने सोचा अब तो मर रहे हैं, चलो मर जाते हैं। सोचिए, लोग सोचते हैं चलो खाना खाया जाए, सोचते हैं चलो पढ़ा जाए, चलो करियर किया जाए। मेरे ज़िंदगी का मोमेंट ऐसा है कि मुझे लगा कि चलो ठीक है मरा जाए। मैं ऐसे फ़ोन रिकॉर्ड करके और वीडियो अपलोड करके ट्विटर पे, आ, जो भी न्यूज़ चैनल हमारे इंडिया के थे, सीएम, पीएम और जो भी न्यूज़ चैनल वाले थे, सबको मैंने टैग कर दिया, एक्स वाई जेड को। टैग करने के बाद फ़ोन को ऐसे गर्दन पे रखा। मैंने सोचा अगर उस परमपिता परमेश्वर अगर चाहेगा तो फिर ज़िंदगी मेरी स्टार्ट होगी, फिर स्टार्ट होगी, अगर नहीं चाहा तो फिर ठीक है चलो यहीं मर जाते हैं। वो वीडियो रिकॉर्ड करके मैं यहाँ रख के सो गया। मैं सोच रहा मर रहा हूँ, मैं मैं सोच रहा हूँ मर रहा हूँ। मतलब जितना बताने में आज अच्छा लग रहा है ना, आपको सुनने में अच्छा लग रहा होगा, मुझे बताने में जितना अच्छा लग रहा। आप एक बार कल्पना कीजिए कि जिस आदमी को पाँच दिन खाना नहीं दिया गया, जिसके अंदर कुछ जाएगा नहीं, उसके अंदर कुछ आएगा नहीं, वो कैसे मर रहा होगा? वो मर नहीं रहा होगा, वो तड़फ तड़फ के मर रहा होगा। उस मोमेंट को जब भी याद करता हूँ ऐसा लगता है कि मौत को देखा है मैंने, मौत की गोद से लौट के आया हूँ। वह वीडियो जब अपलोड करके मैं सो गया, मैं सोचा मर गया, तो वो वीडियो कहाँ पहुँचा? भोपाल पहुँच गया। वहाँ के हैं एक सैयद आबिद हुसैन, उनके पास वह जब वीडियो पहुंचा तो उन्होंने सऊदी एम्बेसी में तुरंत उन्होंने कॉल किया। सऊदी एम्बेसी में उन्होंने सऊदी एम्बेसी में फ़ोन किया और सऊदी एम्बेसी से फ़ोन करने के बाद उन्होंने तुरंत वहाँ से बातचीत शुरू कर दी और तुरंत उन्होंने मेरे फ़ोन को रिचार्ज करवाया। वो जान रहे थे कि अगर ये वीडियो को एक दो दिन में मैं उस लड़के से बात नहीं कर पाया तो लड़का मर जाएगा। इससे पहले मैं सैयद आबिद हुसैन को नहीं जानता था। उन्होंने सऊदी एम्बेसी में बात की। फिर जहाँ से मैंने ट्रेनिंग ली थी, जहाँ जहाँ से एन आई एम से, उत्तराखंड से, जिम से, कश्मीर से, एच एम आई से, पश्चिम बंगाल से, सब जगह से जो भी मेरे टच में लोग थे, सी आर पी एफ की टीम, आर्मी की टीम, एयरपोर्ट की टीम, दिल्ली की टीम, सब लोगों ने फ़ोन मैसेज शुरू कर दिया कि अरे गौतम वहाँ कहाँ फंस गया। इतने फ़ोन कॉल, इतने मैसेज जाने लगे, कंपनी वाले हैरान हो गए कि हमने किस लड़के को बंद कर दिया कि इतने फ़ोन आने लगे, इतने मेल, इतने कॉल आने लगे, ऐसा तो नहीं होना चाहिए था। लेकिन वो लोग जब हैरान हो गए, जब उन लोगों ने मेरी प्रोफाइल खोल के देखी कि मैं नेशनल माउंटेनियर रह चुका हूँ, तो उन लोगों को आँख खुलने लगी कि अरे यार हमने गलत आदमी से पंगा ले लिया। तो फिर लगने लगा अरे यार ये क्या होने वाला है। फिर ढेर सारे होने लगे, इतनी गाड़ियाँ आ गई, इतनी गाड़ियाँ पुलिस की आ गई, इतनी गाड़ियाँ आ गई, जैसे आप फिल्म में नहीं देखते कि चों चों की आवाज़ करके इतनी गाड़ियाँ आ गई। कंपनी वाले हैरान हो गए कि इतनी पुलिस की गाड़ी आज तक कंपनी में एक दो गाड़ियाँ आती थी, इतनी कैसे आ गई। मुझे पाँच दिन के बाद सोलह तारीख को मुझे बारह को बंद किया, सोलह को मुझे निकाला गया। मैं ऐसे मुर्दों की तरह से पड़ा था, मुझे निकाला गया पकड़ के। तो फिर आ, जो कंपनी के मालिक थे वो चार सौ किलोमीटर दूर थे, वो लोग फ्लाइट से डायरेक्ट आए, मालिक और मालकिन। उन लोगों ने मुझे नहलाया नहलाया और फिर मुझसे पूछा, मीडिया आ गई तुरंत मुझसे पूछा कि भैया आप कैसे क्या। अब मेरा तो कुछ था नहीं मेरे अंदर, पाँच दिन से तो खाया पिया नहीं था, मेरे पास तर्क वितर्क करने की क्षमता नहीं रह गई थी, बोलने मैं क्या बोलेगा मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। तो फिर ये हुआ कि ठीक है अब इस बच्चे को इंडिया भेजिए। जिन लोगों ने मुझे बंद किया था, कंपनी के मालिक ने उन लोगों को पैक कर दिया। क्यों पैक कर दिया? ताकि यह चीज़ें कवर हो सके, कंपनी ने गलत नहीं किया, कैम्बोस ने गलत किया, कंपनी कभी भी नहीं जाती। तो उसने इंडिया उनको पैक कर दिया। फिर मुझे रिटर्न इंडिया उन लोगों ने भेजा। घर आने के बाद फिर ये हुआ कि अब तो सब खत्म हो गया, माउन्ट एवेरेस्ट भी दूर चला गया, पैसे भी ख़त्म हो गए, जो पैसे थे जो कमाए थे दुबई से वह पैसे भी इलाज में ख़त्म हो गए, बाकी घरेलू खर्च में ख़त्म हो गए, सारे पैसे ख़त्म हो गए। अब लगा सब ख़त्म हो जाएगा। मार्च में मैं यहाँ इंडिया में आया था, अभी मार्च में दो हज़ार बीस मार्च में। फिर लगा कि मैं तो पढ़ने में बहुत अच्छा था, दो हज़ार सोलह में मेरी पीजी कंप्लीट हुई थी और पीजी मैंने टॉपर में की थी। फिर लगा कि तीन साल के बाद भी पढ़ाई शुरू की जा सकती है। जब भाई मैं माउन्ट एवेरेस्ट के लिए इतना बड़ा सपना देख सकता है तो तीन साल के बाद पढ़ाई क्यों नहीं शुरू कर जा सकती है, शुरू की जा सकती है। और मैंने पढ़ाई शुरू करने के लिए फिर मैं इलाहाबाद पहुंच गया। इलाहाबाद जब मैं मार्च में पहुंचा तो मुश्किल से वहाँ मैं पंद्रह दिन क्लास लिया होगा, डेमो क्लास लिया होगा। डेमो क्लास लेने के बाद वह रात आई थी तेईस मार्च को, जब पीएम रात को आठ बजे आए, बोले आज लॉकडाउन लग गया।
है ना। मतलब वहाँ सऊदी से आएगा, घर जाएगा, घर से इलाहाबाद जाएगा तैयारी करने के लिए। 2016 से बीच के बीच में मैंने किताब का कभी मुंह नहीं देखा, किताब मैं भूल गया था, मुझे पढ़ाई क्या होती, मैं पढ़ाई को भूल गया था। लेकिन अब वही था कि सपना बहुत बड़ा था माउन्ट एवेरेस्ट, तो उसके आगे सब सपने छोटे होने लगे थे। तो फिर लगा कि ठीक है पढ़ाई शुरू करते हैं, क्या दिक्कत है, मेहनत करेंगे तो हो जाएगा सब चीज़ें। और जब उसके बाद जब इलाहाबाद में 23 मार्च को जब वो लगा क्या लॉकडाउन, लॉकडाउन लगा तो फिर लगा कि ठीक है एक हफ्ते में खुल जाएगा। एक हफ्ते के बाद फिर लॉकडाउन, फिर रुके रहे कि ठीक है अगले हफ्ते में खुलेगा, फिर लॉकडाउन। और तब से लेके आज तक आप लोग देख ही रहे हो ना लॉकडाउन चल रहा है, तब से लेके अभी तक चल रहा है लॉकडाउन। ऐसा नहीं कि लॉकडाउन खत्म हो गया। तो सारे पैसे जो पैसे थे, जो राशन था, वो इलाहाबाद के लॉकडाउन में ही ख़त्म हो गए। फिर वहाँ से हम लोग रिटर्न घर भाग के आए, और घर भाग के आए तो फिर फिर ख़त्म हो गया सब चीज़ें। अब देख ही रहे हैं ना कि मेरे लिए ही हो रहा है यार, मेरे लिए तो नहीं था, लेकिन होता नहीं कि मेरे साथ ही क्यों होता है, ऐसा वाला कॉन्सेप्ट बिल्ड होने लगा कि यार मैं इलाहाबाद गया क्यों लॉकडाउन लग गया भाई, मुझे भी पढ़ लेने देते छः सात महीने, तैयारी करके छोटा मोटा जॉब पा जाता, फिर से सारी ज़िंदगी मैं जी लेता, लेकिन ऐसा नहीं था। फिर उसके बाद हुआ क्या, घर आ गए, फिर लगा सब चीज़ें ख़त्म हो गई, घर भी पैसे वैसे ख़त्म हो गए थे, कोई चीज़ें नहीं थी। तो फिर ये हुआ कि अभी क्या करेगा। मैं 2013 से लिख रहा हूँ और मैं पहाड़ों में भी लिखा करता था। मैं पेंसिल लेके जाता था, जब रात में हम लोग ट्रेनिंग हो जाती थी तो मैं रात रात बैठ बैठ के लिखता था। मैंने आज तक, आज तक, आज की डेट यानी कि आज 14 जून, आज की डेट तक मैंने चौवन हज़ार शायरियाँ लिखी हैं, फिफ्टी फोर थाउजेंड शायरियाँ लिखी हैं, पाँच हज़ार समथिंग मैंने कविताएं लिखी हैं। कब से? 2013 से लेके आज तक। इसी दौरान बीच में हुआ क्या था कि इतने शायरियाँ लिखने के बाद मुझे इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड और एशिया बुक ऑफ रिकॉर्ड के लिए मेल आया था कि आपको इतनी शायरियाँ पूरे इंडिया में आपसे ज़्यादा शायरी कोई नहीं लिखा है, आपसे ज़्यादा कोई पोइट्री पूरे एशिया में नहीं लिखा, आपको यह अवार्ड हम लोग सबमिट करना चाहते हैं। लेकिन अब इतना बड़ा ड्रीम टूट चुका था जो माउन्ट एवेरेस्ट था, उस ड्रीम को टूटने के बाद ये मेरे अंदर वो क्षमता नहीं थी कि मैं इस अवार्ड को एक्सेप्ट कर सकूं, एक्सेप्ट कर सकूं। लेकिन वह भी बहुत बड़ा अचीवमेंट था। एशिया बुक ऑफ रिकॉर्ड तो आप समझ रहे हो ना, जो एक कॉन्टिनेंट है, सेवन कॉन्टिनेंट है पूरे विश्व में, एशिया सबसे बड़ा है। मुझे उसका दिया जा रहा था अवार्ड कि आपको एशिया बुक ऑफ रिकॉर्ड दिया जाएगा, इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड दिया जाएगा। मैंने उस अवार्ड को लेने से मना कर दिया। क्यों? क्योंकि माउन्ट एवेरेस्ट का सपना टूट गया था। अगर माउन्ट एवेरेस्ट का सपना ना होता और माउन्ट एवेरेस्ट सपने से पहले वो मिलता तो मेरे लिए एक बहुत ग्रेट अचीवमेंट था वो, और मैं मुझे एक्सेप्ट कर लेता, लेकिन नहीं किया। क्यों नहीं किया? क्योंकि वह सपना मुझसे दूर जा रहा था।
फिर हुआ क्या कि बहुत दिनों तक ऐसे लॉकडाउन में ऐसे, अभी ये कौन सा महीना चल रहा है, जून चल रहा है ना, जून चल रहा है, इससे तीन महीने पहले यानी कि समथिंग मार्च में मैं ऐसे यूट्यूब पे वीडियो देख रहा था। ये जोश टॉक है ना, जोश टॉक का वीडियो मैं अक्सर देखा करता था। तो फिर इस पे एक वीडियो आया था शिवम सिंह का, जो गोरखपुर के थे। उन्होंने बताया कि एक कोई apna app है, apna app के माध्यम से उन्होंने कैसे ज़िंदगी को फिर से पटरी पे लाया था, किसमें इस लॉकडाउन में, इस पेंडेमिक सिचुएशन में जब सारी चीज़ें बंद हो गई थी, फिर उसको अपनी लाइफ को ट्रैक पे उन्होंने कैसे लाया। उस वीडियो को मैंने देखा, फिर मुझे लगा कि भाई ये कौन सा ऐसा ऐप है जिसने लोगों को काम देना शुरू किया है। तो मुझे बड़ा आश्चर्य हुआ। मैंने सोचा कि हो सकता है इस वीडियो के माध्यम से वो लोग ऐप को Download करवाना चाहते हों, क्योंकि आजकल आप तो जान रहे हो ना, सब लोग वैसा ही काम करते हैं। तो जब मैंने उस ऐप को Download किया तो ऐप में मैंने देखा ढेर सारे ग्रुप हैं, ढेर सारे ग्रुप हैं। उस ग्रुप में ढेर सारे लोग हैं, ऐसे ऐसे मेंबर हैं जो काम देते हैं और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो काम लेते हैं। तो लाइफ में पहली बार ऐसा ऐप देखा मैंने कि जो इतने बड़े कंट्री में, इतने बड़े देश में, जहाँ पे इतनी ढेर सारी करप्शन है, इतनी बे इतनी बड़ी बेरोज़गारी है। हमें बेरोज़गारी का तब पता चलता है जब पाँच हज़ार फार्म निकलते हैं और पचास लाख लोग अप्लाई करते हैं, तब पता लगता है कि इतनी बड़ी बेरोज़गारी चल रही है। और इस बेरोज़गारी में और इस लॉकडाउन में, इस पेंडेमिक सिचुएशन में कुछ यूथ ऐसे हैं जिन्होंने apna app बिल्ड किया और उसके माध्यम से देश के लिए काम करना शुरू किया और देश के युवाओं को, बेरोज़गार लोगों को रोज़गार देना शुरू किया। तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा और इस पर्पज़ से मैं जुड़ा उस पर, इस पर्पज़ से नहीं जुड़ा कि मुझे काम चाहिए, मैंने ऐसा कभी नहीं सोचा। लेकिन जब मैं वहाँ ग्रुप में ऐड हुआ तो मेरा राइटिंग का काम था, तो मैं कंटेंट ग्रुप में गया और वहाँ मैंने शायरियाँ, पोएट्री लिखना शुरू किया और शेयर करना शुरू किया। तो लोगों ने उसको बहुत पसंद किया। मेरे शायरी, मेरी पोएट्री, गीत, गज़ल बहुत वायरल हुए, लोगों ने बहुत पसंद किया। बहुत जगह से मुझे ऑफ़र आए कि आपको गाने लिखने चाहिए, आप मेरे लिए गाने लिखो। बिहार से ज़्यादा ऑफ़र आए, अब पता नहीं क्यों आए, मुझे नहीं मालूम, लेकिन बिहार से ज़्यादा ऑफ़र आए, वो भी भोजपुरी गाने लिखने के, जबकि मैंने कभी भोजपुरी शायरी नहीं लिखी, भोजपुरी लैंग्वेज मैंने कभी यूज़ नहीं की, लेकिन फिर भी पता नहीं ऐसा क्यों हुआ कि मेरे साथ ही ऐसा हुआ। फिर वहाँ से क्या हुआ कि जब मेरी शायरी पोएट्री वायरल होने शुरू हो गए तो फिर मुझे लगा कि अब तो बहुत अच्छा काम होगा, सारी चीज़ें सब अच्छी चलने लगी। और जो लाइफ मैंने ख़त्म कर दी थी, जो मुझे नहीं लग रहा था कि मैं ऐसी लाइफ फिर से ट्रैक पे ला पाएगा, उस लाइफ को फिर से apna app ने दिया। कैसे दिया? मेरे पोएट्री, मेरी शायरी को इतना वायरल करके इतने लोगों तक पहुंचा कर पूरे ऑल इंडिया में पहुंचाया, और ऑल इंडिया में नहीं पहुंचाया बल्कि और भी जगह पहुंचाया जहां आज तक मैं नहीं पहुंचा पाया। एक लड़का वो जो अपने लाइफ को ख़त्म करने वाला था और सारी चीज़ें जब उम्मीदें ख़त्म हो गई, तो apna app ने उसको एक मकसद दिया, जीने का मकसद दिया, एक ऐसा मकसद दिया कि वह फिर से अपनी जो रचनाएं, जो एक हिमालय से बड़ी उसने रचना तैयार की थी, उस रचना को apna App के माध्यम से वह दुनिया तक पहुंचा सके। तो मैं apna App को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा कि उसने मुझे एक नया रास्ता दिया, एक नया मकसद दिया। और सिर्फ इसलिए नहीं धन्यवाद देना चाहूँगा कि मुझे दिया, उसने मुझ जैसे तमाम लोगों को दिया। और वही उसी की देन है कि आज मैं यहाँ खड़ा होके आपको अपने लाइफ की जर्नी को आपको शेयर किया। और मैं इसी के साथ अपनी बात को ख़त्म करूँगा, लेकिन उससे पहले एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा। मैंने अपनी लाइफ से एक चीज़ सीखी है कि सपने देखने चाहिए। सपने देखने में कोई पैसा नहीं लगते। आपको उस सपने को पूरा करने के लिए पूरा जी जान लगा देनी चाहिए और उस जी जान को लगाने के साथ ही आपको अचीवमेंट तो मिलेगा ही मिलेगा। आप उस अचीवमेंट को अचीव करने के लिए आप ज़रूर एक बार अपने पीछे का बैकग्राउंड देखिएगा कि आप कहाँ से चल के आए थे, आपको कहाँ पे ठहरना है। और इस मोमेंट को सिर्फ आज ही मत कवर करिएगा, ये मोमेंट होना चाहिए आने वाले दो साल में या पाँच साल में हम किस प्लेटफॉर्म पे खड़े होके अपनी ज़िंदगी को जी रहे होंगे, इस चीज़ को हमेशा सोचना चाहिए।
अभी आपने कहानी सुनी अपने ही जैसे एक इंसान की, जिन्होंने सारी परिस्थितियों को पीछे छोड़कर अपने Career में आगे बढ़ने का डिसीजन लिया। देखिए, सच तो यह है कि आज की दुनिया में Career में आगे बढ़ने के लिए बहुत सारे टूल्स अवेलेबल हैं, चाहिए तो सिर्फ जज्बा कुछ कर दिखाने का। आज ऐसे ही एक टूल के बारे में मैं आपको बताना चाहूंगा जिसका नाम है apna App, भारत का सबसे बेहतरीन career and job search app. 85 Lakh से ज्यादा लोगों ने इस ऐप को फ्री में यूज करके अपने Career को बनाया है, तो आप भी इसका फायदा क्यों ना उठाएं। apna App पर आप डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं लाखों जॉब्स के लिए, बिना कोई फीस या बिना कोई पेमेंट करे। डायरेक्टली कंपनी से बात करी और अपने इंटरव्यू को शेड्यूल कर लिया। इस ऐप पर आप ग्रुप्स और कनेक्शंस के जरिए अपने Network को भी बढ़ा सकते हैं, अपने काम के बारे में अपडेट्स शेयर कर सकते हैं और अपने ही फील्ड में काम करने वाले लाखों प्रोफेशनल्स की मदद भी मांग सकते हैं। और तो और अपने वर्क एंड Career रिलेटेड सारे सवालों और डाउट्स का जवाब आपको apna App पर मिल जाएगा, वो भी आपके ही फील्ड में काम करने वाले सीनियर प्रोफेशनल्स से। तो अब देर किस बात की, नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आज ही Download करें apna App और अपने Career में success के लिए तैयार हो जाए। एक चीज जरूर याद रखना, अभी ये ऐप भारत के 14 शहरों में उपलब्ध है। अहमदाबाद, बेंगलुरु, चंडीगढ़, दिल्ली एनसीआर, हैदराबाद, जयपुर, कानपुर, कोलकाता, लुधियाना, लखनऊ, मुंबई, पुणे, रांची और सूरत। जल्दी बाकी के शहरों में भी ये ऐप आपको मिल जाएगा।